नमस्कार बहुत स्पागत है आपका हमाच रतिसगर के इस खास बुलेटिन में ख़बरों के साथ मैं हो रही नूँ सबसे पहले बाद तो राइपूर से बड़ी ख़बर की सफाई करमचारें की हरताल खत्म वेतन बढ़ाने की मांग को लेकर और हरताल पर थे सफाई करमचारे कंपनी ने सैलरी बढ़ाने का भरोसा दिया एक महिने में सेलरी बढ़ाने का दिया भरोसा हर्ताल पर टे डो टो डोर कच्छरा कलेक्शन करमी और इन्हें काफिस समझाईश दी गई है जिसके बाद ये माने हैं और अब काम पर वापस लोटने के लिए तयार हैं तो खबर रायपुर से है जहांपर सफाय करमीचारियों की हर्ताल खत्म हो चुकी है वेतन बढ़ाने की मांग को लेकर ये हर्ताल कर रहे थे कमपणी ने सेलरी बढ़ाने का भरोसा दिया है अब जब ये हर्ताल कर रहे थे हुजरान इन्हों जो डोर टो दोर कच्छरा होता है इस पर रोक लगा दियो और इस वी वज़े से इलाके में काफी गंदगी फैल गई थी और लोगों को इससे खाजी परिशानी हुए और अब आश्वासा दिया गया है कि एक मैनी की जो सेलरी है उसे बढ़ाया जाएगा कंपनी ने सेलरी बढ़ाने का दिया है भरोसा स सेलरी बढ़ाने की मांग पर डो टो डोर कच्छडा कलेक्शन करने वाले कर्मिचारी अड़े हुए थे और अब उनकी बातों को क्या मान लिया गया पूरी शड़ते मान ली गई है क्या कुछ जानकारी अभी जी बिल्कुल देखे मंगलवार से आज सुबा लगभग बारा बज़े तक जो है सफाई कर्मी हर्ताल पर रहे है और इसके बाद बीते दिनों जो है महाप और इजास धेपर ने उनकी मांगों को लेकर सफाई कर्मियों से मुलकात की थी हाला कि महाप और इजास धेपर से मुलकात के बाद भी सफाई कर्मियों अपने हर्ताल पर डटे रहे है और उनकी उस वक्त मांग थी कि जब तक उनको लिखेत में आदेश जो है वो नहीं आएगा कि उनकी सेलरी बढ़ाई जाएगी साथ ही उनकी सुरक्षा को लेकर कुछ कदम उठाये जाएगे तब तक वो हर्ताल पर डटे ही रहेंगे इसके बाद आज जोन कमिशनर ने हर्ताल कर रहे है सफाई कर्मियों से मुलकात की है और इसके बाद उनको सेलरी बढ़ाने को लेकर आशवाशन दिया गया है साथ ही सुरक्षा को लेकर भी जो है बात हुई और एक महने के बाद उनकी मांगो को पूरा करने की बाद कमपनी के त्वारे कही गई है और ऐसे में सफाई कर्मी भी अपने हर्ताल से जो है वो हट चुके है और अब दोर तुर घर पे कच्छा कलेक्शन का कार्य भी जो है उनका वो शुरू हो चुका है तो इन तमाम को लेकर जब नगर निगम के और से उन्हें आसवस्त किया गया उसके बाद वो हट ताल से जो है वो हटे जी बहुत शुक्री आपका तनूत अमाम जानकारी के लिए तो अब डोर तुरूर कलेक्शन करने वाले जो कर्मचारियों काम पर वापस लौट आएंगे और लोगो को काफी सी रहत मिलने वाली है राइपुर से एक और खबर है जहां सफाय कर्मी से मारपीट को लेकर विवाद बढ़ गया माप और एजास जेवर से मिले कॉंग्रेस के पारशत पिटाई करने वालों पर धाराय बढ़ाने की मांग की गई है माप और एजास जेवर ने स्प मारपीट की गई थी और यह विवाद अब काफी गर्मा चुका है महाप और एजास जेवर से मिले कॉंग्रेस के पारशत पिटाई करने वालों पर धाराय बढ़ाने की मांग की गई है महाप और एजास जेवर ने स्पी से मुलाकात की है बीजेपी की छाया पारशत के सब्सक्री के अखर बारा वहाँ पर चुनाओ लड़ चुके हैं उनके पुत्रों के द्वारा वहां मार्पीटी गई जिस तरीके से उसको मारा गया तो कल हमारा कारे पूरे तरीके से बाधा रही कल कहीं पर भी पूरे शहर में कल कचरा नहीं उठा और आज भी आधे शहर में कहीं पर भी कचरा नहीं उठा है तो करमचारी हरताल पे चले गए थे कल मैंने कम से कम आधे शहर में मैंने काम चालू कराया मगर क्योंकि वो भारती जन्ता पार्टी का चाया पार्थत का बेटा है और उस तरीके से अगर वो गुंडा गिर्दी करेगा और अब नरायनपूर से खबर जान सुरक्षा बलो नकसलियों में मुटभेड हुई है बस्तर पाइटर्स और स्टीफ की सायुक्त कारवाई के दौरान ये मुटभेड हुई है खबर नरायनपूर से आपको देने है जहां पस्ट्रक्षा बलो नकसलियों में मुटभेड हुई मुठभेड में नकसली के मारे जाने की खबर है नकसली के मारे जाने की आधिकारिक पुष्टी फिलहाल नहीं हो पाई है दंतेवाडा बीज़ापूर के सिमवर्तिश चेतर में मुठभेड हुई है संबादाता खेम नरायन जुड़ गए है खेम नरायन मुढभेड हो रही थी अभी क्या कुछ ताज़ अपडेट जी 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 जो जानकारी नरायनपूर से निकल कर आई थी कि आज सुबा जो है डी आरजी बस्तर फाइटर और एस्टी एफ के जो जवान है नकसल विरोधी अव्यान को लेकर जो है और चाना छेतर क के रेंगावाही के जंगल की और निकले थे वहाँ पर जो है नकसली योग से उनकी मुढभेड होगे और मुढभेड के दौरान जब सर्चिंग पार्टी के जवानों ने जवाबी फाइरिंग की तो वहाँ पर एक नकसली के मारे जाने की जो खबर है वो निकल कर सामने ही है जब तक जो है जंगल में जब मुढभेड समाप हो जाएगा क्योंकि अधिकारियों के जानकारी की हिसाथ से वहाँ पर रूप रूप कर फाइरिंग दोनों तरफ से जारी है और मुढभेड समाप होने के बार जब सर्चिंग पार्टी जो है वहाँ ःष्भडना इस नकसली बनेने से रोकने की कोशिश रहेगी लोगों का सरकार पर विश्वास बढ़ाने की कोशिश नकसली क्षेत्र में शांती बहाल करने पर पूरा जोड़ दिया जाएगा तो खबर आइपुर से है जहां पर नकसल समस्या पर बोले विजय शर्मा मसला ये है कि और युवाइस दिशा में ना जाएं मसला ये है कि जो हैं वो सरेंडर कर जाएं मसला ये है कि जो सरेंडर किया है उनकी चिंता हो जाए मसला ये है कि जो इन से प्रभावित हुए हैं उनकी चिंता हो जाए मसला ये है कि वहाँ विकास कारे पूरे ठीक से हो जाए मसला ये है कि लोगों का विश्वास सरकार पर बढ़ जाए बहुत से आयाम है बहुत से आयाम है मैं आपसे कहना ये चाहता हूँ कि जो encounter का मसला है operations का मसला है यह भी उस पूरे अभियान का 20 प्रतिशत है